हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel air force navy study पर। तो आप सभी जानते हैं कि ज्वाइन इंडियन navy का जो 17 जनवरी को मेरिट लिस्ट आने वाली है AA SSR की, उससे संबंधित यहाँ पर बात करने वाले हैं। क्या उनकी कट ऑफ रहेगी, प्रोसीजर कैसे रहेगा, कहाँ पर मेरिट लिस्ट देख सकते हैं, ये सब बातें यहाँ पर होगी। और किन किन राज्यों की कितनी कट ऑफ जा सकती है, उन सभी बातों पर यहाँ पर discuss होगा। AA की फाइनल कट ऑफ कितनी जा सकती है, क्या हरियाणा और राजस्थान वाले ही कट ऑफ में फाइनल में डिक्लेयर करेंगे और स्टेट का बच्चे भी जाएंगे, और SSR की हर स्टेट वाइज क्या क्या कट ऑफ रह सकती है, इन सब बारे में बात करेंगे। तो पहले नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को लाइक कर दियो, कमेंट कर कर जरूर बताएं कि आपके अनुसार कितनी कट ऑफ रह सकती है। ठीक है, आपका यहाँ पर सजेशन है उसका यहाँ पर रिस्पेक्ट की जाएगी। तो यहाँ पर देखिए, मेन रूप से बात करें, यहाँ पर एक मेन इंपॉर्टेंट फार्मूला लिखा है। तो जैसे सबसे पहले एक उदाहरण लेते हैं राजस्थान की कट ऑफ के बारे में। राजस्थान की अब की बार कट ऑफ गई है 54.25, ठीक है, 54.25 गई है। तो क्या रह सकती है अगली कट ऑफ, क्योंकि यहाँ पर जो इसके बच्चे के 56 नंबर है, 55 नंबर है, उनको यहाँ सस्पेंस है कि हमारा नंबर भी यहाँ पर आ सकता है। ठीक है, लगभग 10% ऐसे बच्चे हैं जो इन नंबर के अंदर इर्द गिर्द यहाँ पर आ रहे हैं। तो सभी स्टेट वाइज बता रहा हूँ, जैसे बिहार की कट ऑफ है उसकी देखिएगा 38 या 39 के समथिंग है, तो क्या 40 और 41 का फाइनल कट ऑफ में नंबर आ सकता है। तो इसी तरह सभी स्टेट की यहाँ पर बात हो रही है। MP की देखिए 32 के समथिंग है, तो उसकी कितनी या 34 तक बच्चों का नंबर आ सकता है, ये सब बातें होगी। तो देखिए पिछली बार की बात करें, जैसे फाइनल राजस्थान की बात करें, जब 42.75 कट ऑफ गई थी, तब उस समय आपकी जो कट ऑफ थी वो लगभग 44 के समथिंग गई थी। एक बार 2 नंबर ही यहाँ पर 1.5 से 2 नंबर इंक्रीज़ हुई थी। तो अब की बार भी इतना माने और लगभग कम ही माने, क्योंकि 54.25 यदि कट ऑफ गई है तो लगभग आपकी जो फाइनल लिस्ट जाएगी वो जाएगी ओनली 55 से 55.50 तक जाएगी। ठीक है, लगभग इंक्रीज़ होगी 1 नंबर या 1.25 नंबर। ठीक है, सभी स्टेट की यही हालात रहेगी, चाहे आप यूपी लगाओ, चाहे बिहार लगाओ, चाहे आंध्र प्रदेश लगाओ, कोई भी स्टेट यहाँ पर लगाओ, उत्तराखंड, देहरादून, उत्तराखंड की राजधानी और देहरादून, यूपी की लगाओ, या फिर आप नीचे स्टेट महाराष्ट्र में आ जाओ, केरला में आ जाओ, कर्नाटक में आ जाओ, सभी की 1 से 25 तक ही इंक्रीज़ होगी। ठीक है, तो जिन स्टेट की पहले ज़्यादा इंक्रीज हो चुकी है, जैसे राजस्थान हरियाणा की, उनकी यहाँ पर कम इंक्रीज़ होगी 1 1.25 नंबर। और कई स्टेट जैसे जिनकी 17 गई है उनकी लगभग 2 नंबर भी इंक्रीज हो सकती है, 2 से ज़्यादा नहीं होगी। ठीक है, 19 हो सकती है, उससे ज़्यादा नहीं होगी। ठीक है, तो ये सब चीज़ें थी, मेन इंपॉर्टेंट बात ये थी। अब कैसे आप यहाँ पर देखना है, तो सबसे पहले जैसे आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड है, लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। इस तरह के इंटरफेस में आपको यहाँ पर ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है और फिर यहाँ पर आपको कैप्चा कोड है वो इंटर करना है। जैसे ही आप लॉगिन कर देते हो तो लॉगिन करने के बाद आपके सामने डैशबोर्ड ओपन होता है, जिसमें आप वहाँ पर एप्लीकेशन स्टेटस पर देखोगे, जहाँ पर AASSR पर देखोगे, AASSR के एप्लीकेशन स्टेटस पे देखोगे तो वहाँ पर नीचे आपको पता है 5 पट्टी दिख रही है, ठीक है, 5 पट्टी दिख रही है। तो 5 पट्टी में आपको दिख रहा है कि 3 पट्टी आपकी सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर सबमिट हुआ वो ग्रीन है, दूसरी आपका एडमिट कार्ड आया वो ग्रीन है, थर्ड आपका जो पेपर क्लियर हुआ वो ग्रीन है, और फोर्थ आपकी मेडिकल है वो क्लियर है, और फिफ्थ में आपका दिखाएगा कि ज्वाइनिंग लेटर आपका आ चुका है, वो ग्रीन होगी तो मतलब आपका ज्वाइनिंग लेटर आ चुका है। आप नीचे एडमिट वो मेरिट एडवर्टाइजमेंट और आपकी मेरिट लिस्ट है वो डाउनलोड कर सकते हो, और बाई पोस्ट भी आपकी आएगी। तो ये सब बातें थी। तो मेरे हिसाब से आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मेन फॉर्मूला मैंने पहले ही बता दिया है कि लगभग 1-1.25 से हर स्टेट की 2 नंबर तक ही इंक्रीज होगी, ज़्यादा उससे इंक्रीज नहीं होगी। तो ये सब इंपॉर्टेंट बातें थी। मेरे हिसाब से आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। यदि किसी प्रकार डाउट है तो आप कमेंट कर कर बता सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।